हम प्रणाम करते हैं और आज रास पूर्णीमा है यहां भी बहुत आनंद है कनक बिहारी जी के स्वरूप एक स्वरूप बाहर बिराजेंगे सब जगए मंदिरों में भी ठाकुर जी चांदनी में बिराजेंगे जगए जगए उस्व की समाज भी होगी और हमारे ब्रंदावन में तो क्या कहना साल भर में आज ही बिहारी जी बंसी धारन करते हैं चांदनी रात में उनका दर्शन होता है उपर का जो सैड होता उसको हटा दिया जाता है चांदनी पूरी लाइट बंद कर दी जाती है और चांदनी के शुब्र प्रकास में विहारी जी का दर्शन होता है और सब जगे तो एक दिन की रास पूर्णिमा मनाई जाती है राधाव लवलाल जी में दो दिन आज भी रास का समाज, कल भी रास का समाज क्योंके श्री हरिवंस महापुरू आज के दिन ही सदेह निकुंज में प्रविष्टू हुए थे मान सरोबर गए, वहीं नित्य साधन करते थे मान सरोबर मने, कैलास मान सरोबर नहीं हमारे ब्रिज में यमना जी के उस पार मान सरोबर है वहाँ स्री हर्वन्ष महापरु नित्य, श्री राधाव लवलाजी के राजभोग के पस्चात वहाँ बधारते थे और वही शनान करके वही अफनी मानशी सेवा, रसो पासना के अниरूप वहाँ आप साधन करते थे और फिर उत्थापन के समय आते थी तब राधावलोलाल जी का नित्य का ग्रुम था शर्द पुरुणिमा को स्री हरिवंश महाप्रु हो गए तो लोटके नहीं आए चंद्रोदय हो गया राधावलोलाल जी का जगार नहीं हुई अकेले ही जाते थे क्यों नहीं आए तो स्री हरिवंश जी ने नित्य सिद्ध रसिकों ने धियान में लीला का दर्शन किया और रुदन करके करते हुए कहा कि शीव महाप्रुभू स्री हरिवंश जी जी तो सदेह यूगल में प्रविष्ट हो गए कुझ में प्रविष्ट हो गए इसलिए दो दिन एक दिन आज भी और एक दिन कल आज महाप्रुभू हरिवंश जी रास में प्रविष्ट हुए और फिर कल हमारे श्री अवध में श्री सिताराम जी की रसो पासना की एक पीच स्री बामन जी मंदिर भी है वहां के पुझ महाराज जी पधारे उनको हम प्रणाम करते हैं तो आज हमारे व्रिज में सरद पुर्णिमा का सरदोत्सव सर्वत्र मनाया जाता है ब्रिज में गोपुल में और हमारी सूरश्याम गोशाला में तो आज वर्षवर के पर्व है न धाम के तो आज ब्रिज में सरद पुर्णिमा का महापर्व चंद्र सरोवर का है आज लाखों दीपदान होते हैं और रास की समा चंद्र सरोवर अपनी सूरश्याम गोशाला में तो प्राया प्रतिवर्ष दास की हाजरी चंद्र सरोवर पर होती है इस वार हम यहीं से चंद्र सरोवर के उत्सव को प्रणाम करते हैं इस वार अयोध्या नाज जी ने कृपा की है कि राशपुर्णी माँ पर यहां रहो जैव पूजी श्री भक्तमाली श्री बिहारी दासी महराज की ओर से आज बीश कुंटल दूर की तसमे बनी है आज तो खीर का विशेस महत्तम है यह श्री सिताराम प्रतितिन सत्संग एवम दर्शन के लिए श्री महराज जी के ओफिशल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें